हेलो बच्चों, क्यासे हो आप? मैं हूँ सिमर और स्वागत है आपका अपने चैनल लाइट हाउस ओफ मैप आज हम क्या पढ़ेंगे? रिलेशन और एक स्टोरी सुनेंगी हां जी बच्चे स्टोरी श्रू करते हैं, सुनते रहना दीखो इस पर क्या होता है पिशली लिए da आप अपने ममी बापा के साथ गए थे अपने नानानी के घर लेकिन इस पर आप सोचते हो कि नि में ममी बापा के साथ न गैँ जाओंगा मैं अपने भाई और दोस्तों के साथ जाओंगा दोस्त क्या है सोनू है और एक राजू है और आप चारो जाने क्या हो जाते हैं नानानी के घर जाते हैं नानानी लेकिन इतने में नाना नानी ने एक सर्वेंट भी रख लिया चीक है जी और आप आपके ग्रूप में चार जाने हैं और नानान नानी के घर कर नाम हम भी रख लेते हैं और आप गए नानानी के घर हां जी लेकिन इस पर क्या होता है कि नानानी ना शर्त रख देते हैं एक कि ठीक है आप अपने दोस्तों के साथ हमारे घर पर आ तो जाओ लेकिन हम गले तो उनको ही लगाएंगे जो हमारे नाती हैं हम भाई भी नानानी से मिलता है लेकिन आप भी बोलते हो कि हम सर्वेंट को गले नहीं लगाएंगे आप अब हमारे दोस्तों का गले नहीं लगाएंगे तो नानानी बोलते हैं ठीक है कोई बात नहीं तो यह क्या बन गया भई यही तो रिलेशन है तो शर्त हमारी क्या थी कि न नाती को गले लगाना, नाती को गले लगाना, हाँ जी, यह जो शर्त थी ना, इसको शर्त को हम relation बोलते हैं, उसको deloat करते हैं, हम R से, ठीक है जी, अब relation में हमारे पास कौन-कौन से members आएंगे, आपका नाम A रख लेते हैं, भाई का नाम B, C, D, E, F, G, ठीक है जी, सभी का नाम रख लिया, अब आप अपने नाना से मिलते हो, मिस A मिलता है E से, आप गए हो अपने नाना-नानी के घर, तो आप पहले आओगे, नानी बाद में आएगी, ठीक है जी, तो आप मिलते हो अपने नानी से, फिर भाई मिलता है अपने नाना से, और भाई मिलता है अपने नानी से, ठीक है जी, तो ये हो गया हमारे पास एक relation, लेकिन अब problem यह है कि आपकी दिमाग में यह आता है कि क्या हम एक घर से दूसरे घर तक यह सिर्फ एक ही relation बना सकते हैं, क्या यह हमारे नाना नानी सोनुराजों के साथ नहीं कोई relation बना सकते हैं, बना सकते हैं, तो शर् दुबारा अगले महीने जाते हो अपने नाना नानी के घर दुबारा से लेकिन इस एक महीने में क्या होता है कि नाना नानी के साथ किसी बात को लेकर आपका जगड़ा हो जाता है आप दोनों भाईयों का ठीक है तो नाना नानी क्या बोलते हैं कि कोई बात नहीं आप आये त तो इस बार वो क्या करते हैं आपके दोस्तों को गले लगा लेते हैं तो आपके दोस्त भी बोलते हैं कि हम नहीं आपके सर्वेंट को गले लगाएंगे हम तो आपके नानानी को गले लगाएंगे तो इस बार हमारे पास क्या था नाती नहीं है शर्त क्या थी, जो नाती नहीं है, तो relation हमारा बन गया, relation R, पहले relation को हम R1 से denote कर देते हैं, दूसरे relation को हम R2 से denote कर देते हैं, ठीक है जी, तो इस बर क्या था हमारे पास, E, F, G, सोनू, नाना नानी से मिला, means C मिला पहला नानी से, C मिला फिर नाना से, ठीक है जी, D मिला पहला नाना से, फिर D मिला नानी से, तो हमारे पास दूसरा relation यह आ गया, अब फिर दिमाग में आता है आपके, क्या भई, यही कुछ हो सकता है, और कुछ नहीं हो सकता, क्यों relation different आते जाएंगे, तो आपके जमार में कितने relation आएंगे असे और, कितने आ सकते हैं, तो उसका solution भी हमारे पास है, देखो, आपके घर में कितने हैं, आप ग्रूप में चार मन्दे, तो नाना नानी के घर, including सवन कितने हैं, तीन मन्दे हैं, ठीक है, इन दोनों को multiply किया, त तो 12, clear, तो relation में, relation from A to B, में कितने होंगे हमारे पास relation में आ सकते हैं, 2 raised to power 12, इतने number of relations आ सकते हैं, number of relations, देखो, कितने relation, इतने इदर 4 और तीने, इतने number of relations बन सकते हैं, हमारे पास, हाँ जी, अब इसको आपके बास, यह तो समझ आ गया, कि यह relation है, अब problem यह है, कि आप सोचते हैं, कि इसको हम mathematically कैसे लिखें, तो उसको लिखते हैं, अगर हमारे पास कोई relation आ दिया है, ठीक है, तो उसको हम टपल में लिखेंगे, ऐसे, अगर 2 set में हमने relation देखना है, तो ह हाँ पर relation क्या है, relation हमने define किया है, x नाती को गले लगाना, ठीक है, तो यह हो गया, हमारे पास x बिलॉंग करेगा, किसको पहले set को, और y बिलॉंग करेगा, हमारे पास, दूसरे तो, तो a set में जो जो नाती है, ठीक है, वो किसके नाती है, नानानी के, b set में किसके नाती है, उनको गले लगाएगा, तो यह हो गया, x, y, ठीक है, जी, तो जितने भी यहाँ पर बनेंगे, वो हम यहाँ पर नोट कर देंगे, और अब इसके बाद, अब यह देख दूमेन, और नानानी के घर के नाम को हम क्या बोलेंगे, को डूमेन, चीक है, जी, और जो हमारे पास यहाँ पर रिलेशन में आते हैं, जिनके साथ कोई रिलेशन एग्जिस्ट करता है, उसको बोलेंगे, हम रेंज, तो डूमेन में हमारे पास यहाँ पर कितने अलिमेंट होगे चार, code domain पूरे का पूरा घर हो गया, जिसमें servant भी रहता है, clear और range में क्या होगा, जिनका सिर्फ relation इधर exist करता है clear relation किसी के साथ है कोई, तो वो क्या होगा हमारे पास range, उसका नाम रखेंगे हम range हाँ जी, अब इसके बाद हम इसके कुछ करेंगे numericals तो दिखना नेक्स्ट वीडियो में अब numericals, thank you